Sawal Public का शो पर हम आगे चलते हैं। आज पुलवामा हमले की तीसरी बरसी है। 14 फरवरी 2019 को आतंकी हमले में सीआरपीएफ के 40 जवानों की शहादत देनी पड़ी। पुलवामा हमले के 12 दिन बाद भारत ने pakistan में घुसकर आतंकियों के खिलाफ एयर स्ट्राइक की थी, सर्जिकल स्ट्राइक। बालाकोट स्ट्राइक ने आतंक पर pakistan के झूठ का पर्दाफाश किया था। पूर्व Chinar corps commander lieutenant general KJS Dhillon आज मेरे साथ जुड़ रहे हैं टाइम्स नाउ नवभारत पर। और ढिल्लों साहब नमस्कार आपका हमारे साथ, बल्कि सत श्री अकाल करूंगी और सैल्यूट भी करूंगी आपको। आपकी बहादुरी के किस्से हमने बहुत सुने हैं, बहुत बात की है, लेकिन आज मैं आपसे पूछना चाहती हूं, अब भी ये प्रश्न उठता है कि भारत ने pakistan को कोई जवाब दिया या नहीं दिया, या बस आ, ये किसी ना किसी आ, राजनीतिक डिबेट का हिस्सा बनकर रह जाता है कि सरकार ने कुछ भी नहीं किया pakistan के खिलाफ, सिर्फ बालाकोट का जो स्ट्राइक था आ, उसके बारे में जो कुछ भी हुआ वो एक सियासी दाव था। मैं आज आपसे पूछना चाहूंगी, आप तब 15 कोर कमांडर के अध्यक्ष थे और आप कमांडर थे, उस दौर में क्या हुआ था, आज हमारे दर्शकों को जरूर बताएं।
मैडम सबसे पहले जय हिंद।
जय हिंद।
मैं ना नमस्कार ना सत श्री अकाल, आई प्रेफर जय हिंद। एंड मैम जैसे भी आपने बात की कि पंद्रह सॉरी चौदह फरवरी 2019 को जो पुलवामा का हमला हुआ, जिसमें हमारे सीआरपीएफ के 40 वीर जवान वीरगति को प्राप्त हुए, उसके इमीडिएटली बाद में सिक्योरिटी फोर्सेस ने और इंटेलिजेंस एजेंसीज ने मिल करके अच्छी तरतीब बनाई और जो मॉड्यूल उस हमले के लिए जिम्मेवार था Jaish-e-Mohammed का, पूरे मॉड्यूल को जिन्होंने उस प्लान आईडी को प्लान किया था, एग्जीक्यूट किया था, उस मॉड्यूल को 100 घंटे के भीतर भीतर ख़त्म कर दिया। वो सिक्योरिटी फोर्सेस की एक पहली बड़ी कामयाबी थी। उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने लगातार प्लानिंग और ऑपरेशंस करके Jaish-e-Mohammed को खास करके फोकस किया और Jaish-e-Mohammed की लीडरशिप, जो भी नई लीडरशिप जहाँ उनके नए कमांडर उभरते थे, उन सबको बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म किया। एक वक्त पे हालात ये हो गए थे कि pakistan से हुक्म आता था कि फलाना फलाना टेररिस्ट अभी Jaish-e-Mohammed का अगला कमांडर होगा, तो वो फलाना टेररिस्ट कहता था मेरे को नहीं बनना है, क्योंकि उसको मालूम था कमांडर बनते ही वो एकदम से ख़त्म कर दिया जाएगा। और जो बात आपने कही बालाकोट स्ट्राइक की, यस, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने as a retaliation to Pakistan initiation and execution of Pulwama IED attack in which हमने 40 वीर जवान अपने वीरगति को प्राप्त हुए, उसके खिलाफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिटेलिएटरी एक्शन में बालाकोट स्ट्राइक्स प्लान किए और एग्जीक्यूट किए। और वो उसके बारे में बहुत कुछ कहा जा चुका है सरकारी तौर पे और फोर्सेस की तरफ से भी, तो मैं उसमें ज़्यादा ना जा करके मैं कश्मीर के अंदर उसके बाद में तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, टेररिस्ट एस्टेब्लिशमेंट्स को टारगेट किया गया घाटी के अंदर और लाइन ऑफ कंट्रोल के pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर एरिया में भी, जहाँ पे ट्रेनिंग कैंप्स थे या लॉन्च पैड थे, उन लॉन्च पैड्स को भी हमने लगातार टारगेट करके उनको इन्फिल्ट्रेशन करने से पहले ही उन्हीं के एरिया में ख़त्म किया। और ये मॉरल असेंडेंसी सिक्योरिटी फोर्सेस की और इंटेलिजेंसीज की लगातार कश्मीर में जारी रही और आज भी हैं। और मैं ये बात एज अ इमोशनल बात नहीं बोल रहा हूँ, मैं मैं तर्क दे रहा हूँ जो फैक्ट्स पे आधारित हैं। किसी भी टेररिज्म के कुछ इंडेसेस होते हैं या कुछ मापदंड होते हैं टेररिज्म एरिया के, यानी कि कितने टेररिस्ट मरे, कितनी इन्फिल्ट्रेशन सक्सेसफुल हुई, कितनी सिविलियन कैजुअलिटी हुई, कितनी टेररिस्ट इनिशिएटेड इंसिडेंट्स हुए या कितने लोकल बच्चों ने टेररिज्म में रिक्रूटमेंट किया। ये तमाम मापदंड जो हैं 5 अगस्त 2019 के बाद सभी के सभी और इंक्लूडिंग स्टोन पेल्टिंग सभी के सभी नीचे आए हैं। और ये चीज़ एक ही बात दर्शाता है कि सिक्योरिटी फोर्सेस इंडियन गवर्नमेंट की रिट और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की रीच बहुत अच्छे तरीके से कश्मीर में काम कर रही है और pakistan स्पॉन्सर्ड टेररिज्म बुरी तरह से फेल हो रहा है और Pakistan is feeling the heat. उसको इस चीज़ के बारे में सरकारी तौर पे, डिप्लोमेटिक तौर पे, इकोनॉमिक तौर पे प्रेशर महसूस हो रहा है।
तो ढिल्लों साहब, जो लोग सबूत के बारे में आ, सवाल उठाते हैं उनको आपका क्या जवाब है?
मैडम देखिए, मैं राजनीतिक बातों में नहीं पड़ना चाहूँगा। जो भी ऐसे ऑपरेशन होते हैं दे उनकी प्लानिंग और उनकी एग्जीक्यूशन सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल होती है। उनकी एग्जीक्यूशन उस टाइम के जो ऑपरेशनल कमांडर्स होते हैं, उस टाइम के जो पॉलिटिकल बॉसेज होते हैं, जहाँ गवर्नमेंट होती है, उनकी नज़र में उनके पूरे उनके इंफॉर्मेशन रहती है। और मैं सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि वो ऑपरेशंस की information need to know basis के ऊपर right people are always aware and उनको हमेशा बताया जाता है।
ढिल्लों साहब, आप एक जीता जागता सबूत हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई थी और हमने pakistan, we made Pakistan पे।
आ, मैं सिर्फ इतना पूछूंगी आपसे कि जब आप वहां थे और आप अपनी आंखों से देख रहे थे जो हमने बालाकोट में किया, तो कम से कम दिल पर जब आप हाथ रखते हैं या अपने रब को आप जब याद करते हैं तो आप कह सकते हैं कि हमने pakistan को करारा जवाब दिया था।
मैडम बिल्कुल, जब इतना बड़ा ऑपरेशन प्लान हुआ और एग्जीक्यूट हुआ और उसका जो पूरा का पूरा प्लानिंग हुआ और उसकी एग्जीक्यूशन हुई, ये सिर्फ pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में जाकर स्ट्राइक नहीं हुई, ये स्ट्राइक मेन pakistan में जाकर हुई। तो ये तो जग जाहिर है, तो इसमें तो किसी को बताने की जरूरत नहीं है।
ढिल्लों साहब, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और शायद वो लोग जो आज तक 3 साल बाद तक, आज के दिन जब हमने अपने 40 वीर जवान खोए थे, आज तक जो सवाल खड़ा करते हैं, शायद उनके सवालों को आज जवाब मिल चुका होगा, और नहीं मिला तो बस भगवान ही मालिक है। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद ढिल्लों साहब।
धन्यवाद मैम एंड जय हिंद। Thank you.